Bihar में आपात एम्बुलेंस चलाने के लिए पुनः पांच साल के लिए एक ठेका ऐसी कंपनी को दे दिया गया है जिसके बारे में कई गड़बड़ियां पाई गई हैं। नवीकरण में नियमों को शिथिल किया गया। बाकी जो बड़ी पार्टियां थी जिनका टेंडर लोएस्ट था उनके साथ भी अनदेखी की गई। ये सब क्यों हुआ है कि जो कंपनी है पशुपतिनाथ डिस्ट्रीब्यूटर्स, ये जहानाबाद के जो JD(U) के एमपी हैं उनके बेटे की है। पहले भी इनके द्वारा ये काम किया गया, उसमें कई विसंगतियां पाई गई। और आज दिल्ली के अखबार में एक बहुत बड़ी रिपोर्ट छपी है, पूरी इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म, जिसमें इस पूरे विषय को उठाया गया है। ये क्या इमरजेंसी सेवाएं करती हैं? ये इमरजेंसी सेवा करती हैं, कोई गर्भवती महिला गंभीर रूप से बीमार है, कोई नवजात बच्चों को अस्पताल पहुंचाना है, बाकी को पहुंचाना है, तो उसके लिए फ्री एम्बुलेंस सेवा दी जाती है। और ये पूरा ठेका सोलह सौ करोड़ का है और उसमें नियमों की अनदेखी कर करके उनके पास पर्याप्त क्षमता नहीं थी कॉल सेंटर की, एम्बुलेंस की। और जिस तरह से ये किया गया है, मामला हाईकोर्ट में भी गया था, हाईकोर्ट ने संज्ञान लिया और कहा कि नियमानुसार कार्रवाई की जाए। और बाद में जिस तरीके से स्टे भी हुआ, फिर बाद में हाईकोर्ट ने कहा कि पूरे मामले को गंभीरता से देखा जाए। और जिस तरीके से ये निर्णय हुआ है, ये Bihar की गर्भवती माताओं और बच्चों की सुरक्षा के बारे में गंभीर सवाल पैदा करता है, क्योंकि ये एम्बुलेंस फ्री सर्विस है। और पूर्व में आरजेडी के लोगों ने ही इनके पूरे एम्बुलेंस सिस्टम को लेकर सवालों के घेरे में कई विषय उठाए थे। और बाद में, ये पिछले साल की बात है, उन्होंने पत्र भी लिखा था, फिर नीतीश कुमार के साथ चले गए आरजेडी तो ठंडे हो गए। तो भाजपा इस पूरे मामले की एक ईमानदार जांच की अपेक्षा करती है और जब तक जांच के अनुसार क्लियर नहीं हो तब तक इनके ठेका पर रोक लगाई जाए। और इन्होंने किस किस टाइप की दवा सप्लाई की, कैसा इनका सिस्टम है, कहीं Bihar प्रदेश के बच्चों के जीवन और गर्भवती माताओं के जीवन के साथ खिलवाड़ तो नहीं हो रहा है। कई चर्चा ये भी आई है कि एक्सपायरी मेडिसिन यूज की गई है। तो हम लोग बहुत चिंतित हैं और इस पूरे जिस तरीके से एक अखबार ने इसका पूरा इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म किया है, अच्छा काम किया है, लेकिन Bihar की गर्भवती माताओं और बच्चों के स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ न करे नीतीश कुमार की सरकार, ये हम जरूर कहना चाहेंगे। इसलिए इसके हम बहुत ही भर्त्सना करते हैं। इस पूरे मामले की ईमानदार जांच होना चाहिए और जब तक जांच में स्पष्टता सामने नहीं आती तब तक इनके पूरे सिस्टम को रोका जाए, ये हम जरूर मांग करेंगे।